असलाब को मिवर्स देख रहे हैं आप लोगों के लिए लेकर आई मतन शोरबा जो बहुत ही मज़ेदार बनता है तो आई चलते हैं प्रेस्पी की तरफ यह मतन शोरबा मैं बनाओं कि इंस्टेंट पॉर्ट में तो इंस्टेंट पॉर्ट के अंदर मैंने ऑईल गरम होने को क्योंकि विंटर स्टार्ट हो चुकी है और और मुस्ट सभी के साथ कोल अन फ्लू की कंडिशन हो जाती है तो उसके लिए यह मतन शोरबा बहुत अच्छा रहेगा और गरम हो चुका है अब मैं इसमें टाल दूंगी एक अदर मीडियम साइस की प्यास और बस प्यास को हम स कच्छा पन खतम हो जाए अब इसमें चला जाएगा साबित अद्रग लेसन और एक अदर टिमाटर अच्छे से मिक्स करेंगे तो चला जाएगा मटन और बस अब मैं इसको कवर करके तक्रीबन बस सिर्फ दो से तीन मिनट का प्रेशर लगाओंगे ताकि टिमाटर के छिल्के थोड़े से सॉप्ट हो जाएगा चैनल जी अब आप लोग देख सकते हैं दो से तीन मिनट हो चुके अब मैं जो टिमाटर के छिल्के थे मैं इनको रिमूव करतेंगी जहां से करकर के ठीक है यह हो गए चलेंजी अब यह सारा मसाला इसमें चला जाएगा नमक लाल मिर्च पिसीवी हल्दी कश्मेरी लाल मिर्च और पिसावा धनिया यह इसमें चला जाएगा यह आप देख सकते हैं काली मिर्च को अब अच्छे जाएगा तक तक तरह से बुनाई करने के बाद अब इसमें मैं डाल जूंगी तो टेबल स्कून योगर्ट अब मैं इसमें पानी आट करते हैं जितना भी शूर्बा आपको रखना हो इसमें पानी आट कीजेगा अब मैं इसमें तक्रीब बंदरा मिनट का प्रेशर लगा दूंगी यह आप लोग देख सकते हैं मज़िदार मटन शूर्बा बनके तयार है अब मैं इसमें टाल दूंगी एक अदत हरी मिरच थोड़ा सा गरम मसाला इसमें और चला जाएगा थोड़ा सा खराधनिया अब सिर्फ एक मिनट के लिए मैं इसको कवर करके छोड़ दूंगी वज़िदार मटन शूर्बा बनके तयार है अब मैं आपको इसको डिशाट करके दिखाती हूँ मज़िदार मटन शूर्बा बनके बिल्कुर तयार है जरूर ट्राइक कीज़ेगा अपना फीडबेक दीज़ेगा मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीज़ेगा मिलती हूँ आप से अपनी नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए अलाफिस